हेलो बच्चों, तो ये आपका पेपर जो अभी 16 मई को हुआ, बहुत ही बढ़िया पेपर था। कंपलसरी सेक्शन तो आपके हाथ था, बाकी जिस तरह से मैंने बताया था कि third fourth seven chapter complete पढ़ना है, जिन्होंने एट्थ चैप्टर पढ़ा होगा उनका एक क्वेश्चन छूट गया होगा, ये वाला, बाकी यहाँ से ये क्वेश्चन हो गए होंगे। और जिन्होंने नाइन्थ चैप्टर पढ़ा था तो उनका तो बहुत ही बढ़िया हुआ होगा, पूरा ही हो गया होगा, ये ये भी हो गया होगा जिन्होंने पढ़ा होगा ये वाला, चाहे मैथ मैथ ही पढ़ा होगा उसकी डेरिवेशन तब भी। तो इस तरह से जिन्होंने एट्थ चैप्टर पढ़ा एक क्वेश्चन छूटा होगा, नाइन्थ चैप्टर पढ़ा होगा तो कर लिया होगा सारा। या फिर जिन्होंने सिर्फ इम्पोर्टेंट ही पढ़ा था तो एट्थ चैप्टर वालों का एक क्वेश्चन यहाँ से छूटा होगा, एक क्वेश्चन यहाँ से, बाकी नाइन्थ चैप्टर का भी एक क्वेश्चन छूटा होगा। और ये जो क्वेश्चन है ये ना ही एचपीयू के Question Paper में कभी पूछा गया था और ना ही SPU के, लेकिन देखो ये पेपर में आया और मैंने इम्पोर्टेंट में बताया था, तो इसीलिए एचपीयू के Question Paper के पीछे नहीं भागना है। मैंने पिछली वीडियो में ये बोला कि एचपीयू का इम्पोर्टेंट आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ना कि ये बोला कि एचपीयू के Question Paper करके आप पास हो जाएंगे। अगर आप एचपीयू के Question Paper भी देखोगे, उनका भी करके जाओगे तो मैक्सिमम जो है वो रिपीट होते हैं, लेकिन तब भी सारे क्वेश्चन को मिला के कम क्वेश्चन बनेंगे और उनके अलावा भी पेपर में आता है। तो जो मैंने बताया है कुछ सोच के बताया है आपको, अपना टाइम देख के बताया है, और मुझे अब 3 साल हो गए ये सब बताते हुए ही। तो इस तरह से काफ़ी अच्छा पेपर था, बाकी पेपर भी अच्छे ही होंगे। अब जैसे मैथ है तो उसमें आपको मैथ का क्वेश्चन सॉल्व करना आना चाहिए, वो है उसमें इम्पॉर्टेंट। और ईवीएस और राइटिंग स्किल में इम्पॉर्टेंट नहीं चलता, उसमें आपको कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा। बाकी बातें मैं बाद में बताऊंगी उसकी वीडियो में, और उसके लिए तो काफ़ी छुट्टियां हैं तो उनका उनकी वीडियो में। और ये मैंने इस वीडियो में बता दिया Question Paper के बारे में। अगली वीडियो में हम कोई डिस्कस नहीं करेंगे, पुराने जो हो गया वो हो गया, पेपर ख़त्म, बात ख़त्म। अब पिछला जैसा मर्जी हुआ है, लेकिन अगले पेपर 5 पेपर अभी आपके हाथ में है। जो बाकी आपके हाथ में है, जो आपके कंट्रोल में है अभी एग्ज़ाम, उनको बेस्ट करो।
और अब भी है टाइम पढ़ने का, बाद में कोई नहीं बोलेगा आपको पढ़ने के लिए। अब भी है एक महीना, जून तक पढ़ना है आपने बस। और ये दो ही पेपर हैं एक एक छुट्टी वाले, इसमें यह आपको मेहनत करने की ज़रूरत, बाकी में तो बहुत छुट्टियां हैं, आराम से हो जाएगा। तो ये है 2023 का। अब इन Question Paper पे भी डिपेंडेंट नहीं रहना है, ठीक है। अब कुछ चैप्टर होते हैं ना, वहाँ से क्वेश्चन देने लायक वही क्वेश्चन होते हैं तो वो रिपीट हो जाते हैं, लेकिन बाकी में भी नहीं होते हैं रिपीट। तो इस तरह से ये आपका पेपर है और इस तरह से होता है। सेक्शन है 14 नंबर का, फिर ये नौ नौ नंबर 36 बनते हैं, 50 नंबर 18 नंबर से पास होते हैं। और मैं अगर ना वीडियो में पासिंग मार्क्स बोलती हूँ तो उसका मतलब ये है कि 25 या 30 मार्क्स, ठीक है। 18 नंबर तो बन जाते हैं, लेकिन 18 नंबर बनेंगे तो सोचना कितने कम होंगे। 18 नंबर का करके आओगे तो 15 17 इतने नंबर आएंगे पेपर में। तो इस तरह से यहाँ से 30 हो गया, चलो यहाँ से 10 नंबर का 40 नंबर का हो गया। और ये मैंने इम्पोर्टेंट बताया है चैप्टर वाइज, ठीक है। यूनिट 1 के ये फर्स्ट चैप्टर है, second, third, fourth chapter, unit 2, फिर यूनिट 3, यूनिट 4। कुछ बुक में ना इसमें 2 चैप्टर बनाए हैं, कुछ बुक में एक चैप्टर बनाया है। मेरे पास आरडी पब्लिकेशन की बुक भी है, उसमें जो है यहाँ पे एक ही चैप्टर बनाया है, तो इसका आप आधा आधा करके पढ़ सकते हो, ठीक है। पेपर में मिक्स हुआ नहीं है कि यहाँ से क्वेश्चन दे दिया हो अभी तक, लेकिन चलो अगर दे भी देंगे ना तो एक क्वेश्चन छूटेगा, लेकिन बाकी पेपर तो अच्छा हो जाएगा ना। ऐसा भी होता है ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में, मतलब ज़्यादा पढ़ोगे, मतलब कंप्लीट कंप्लीट पढ़ने बैठोगे तो आधा पेपर ख़राब हो जाएगा, वहाँ पे भूल भी सकता है। और ऐसा भी होता है कि आप कंप्लीट पढ़ ही नहीं सकते, आप कंप्लीट पढ़ने के चक्कर में इम्पोर्टेंट भी छोड़ दोगे। तो इसीलिए अगर एक क्वेश्चन छूट जाए कोई बात नहीं, लेकिन एक पार्ट पढ़ो, जो पढ़ सकता है दूसरा पार्ट भी वो पढ़ लेना, बाकी एक एक करो। तो ये है सिलेबस। यूनिट 1 में है आपके 4 चैप्टर, यूनिट 2 में फिफ्थ, यूनिट 3 में है सिक्स्थ, यूनिट 4 में है 2 मॉडर्न की बुक में, जिसकी बुक में एक है तो वो आधा आधा देख लेना। इन बुक के pdf में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वहाँ से भी pdf आप देख सकते हो, यहाँ से भी पढ़ सकते हो। आरडी पब्लिकेशन के बुक के पेजेस दूंगी मैं, वहाँ से भी पढ़ सकते हो, ठीक है। कुछ टॉपिक्स जो है ना इसमें मतलब जोड़ के कर दिए हैं, वहाँ पे थोड़ा अलग-अलग भी है, तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट में मैंने यहाँ पे लिखा है ना, तो वो टॉपिक जो है इस बुक में इकट्ठे जैसे दिया होगा, मतलब ठीक से थोड़ा एक्सप्लेन नहीं होगा। अब सब अलग अलग बुक बनाते हैं, तो आप उसको आर डी पब्लिकेशन की बुक से देख लेना, ठीक है। लेकिन ये टॉपिक्स करने ज़रूरी हैं, ठीक है। ये जो टॉपिक्स हैं ये बुक में भी मैंने टिक लगाए हैं, लेकिन आप यहाँ से देखना कि जब आप बुक से पढ़ लोगे तो यहाँ पे देख लेना कि कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया मेरा इम्पोर्टेंट। तो इसमें क्या करना है, जिन्होंने बेस्ट पेपर देना है तो केमिस्ट्री के पेपर के बाद क्या करना है उस दिन, उस दिन यूनिट वन का करना है आपने सेकंड थर्ड फोर्थ चैप्टर, सभी ने करना है। फर्स्ट चैप्टर को इतनी इंपॉर्टेंस मत देना क्योंकि अजीब सा क्वेश्चन पूछेंगे, अजीब सा ही चैप्टर है, क्या पता यहाँ से वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म दे दें या कुछ भी क्वेश्चन इसको दे दें। तो सेकंड थर्ड फोर्थ चैप्टर करना, फोर्थ चैप्टर को पढ़ना कंप्लीट, मतलब इम्पोर्टेंट के अलावा भी देख लेना, जो मैथ मैथ करके देख लेना बाकी टॉपिक्स का, इस तरह की डेरिवेशन देख लेना करके और कुछ लाइनें पढ़ लेना, समझ रखना। सेकंड का इम्पोर्टेंट, थर्ड का important, fourth chapter complete, fifth chapter का भी इम्पोर्टेंट हो गया उस दिन। इसका आपने कंपलसरी के लिए ये क्वेश्चन देख लेने हैं, शॉर्ट क्वेश्चन देख लेने हैं, शॉर्ट क्वेश्चन पूरी बुक के करने हैं और इनमें से आपके आधे कंपलसरी के क्वेश्चन हो जाते हैं, मतलब सेम टू सेम ही क्वेश्चन पूछते हैं कंपलसरी में, एक आध क्वेश्चन पूछ लेते हैं अलग सा नॉलेज के लिए कि इस बच्चे को समझ है कि नहीं। तो मतलब यहाँ से आने ही आने हैं कंपलसरी में क्वेश्चन, और यहाँ से एमसीक्यू भी देख लेने हैं, पढ़ने हैं ये भी एमसीक्यू शॉर्ट क्वेश्चन आपने पूरी बुक के करने हैं। तो उस दिन इन पांच चैप्टर के आपने शॉर्ट क्वेश्चन एमसीक्यू कर लेने हैं। अगले दिन इसका इम्पोर्टेंट पढ़ना है और इन दोनों में से जो चैप्टर कर रहे हो उसको भी कंप्लीट करना है इम्पोर्टेंट के अलावा भी। और इस चैप्टर को जो करेगा ना सेवन्थ, इसको भाई कंप्लीट ही पढ़ना, छोटा सा चैप्टर है कंप्लीट बिल्कुल। और इस चैप्टर को जो कर रहा है वो भी इम्पोर्टेंट के अलावा देख लेगा, मतलब अच्छी तरह से करेगा इस चैप्टर को भी। तो ये भी हो गया। और इनके कर लेने कंपलसरी के लिए शॉर्ट क्वेश्चन और एमसीक्यू। और फिर अगले दिन सुबह उठ के जितना आपसे हो सकता है इसका वापस से रिवाइज़ कर लेना पांच चैप्टर तक, पिछला तो याद रहेगा तो इतना कर लेना, बाकी आपकी मर्जी जिस तरह से आपको ठीक लगता है। और जिन्होंने पास होना है वो क्या करना, second third fourth fifth sixth seventh इन चैप्टर्स को कर लेना, इसका इम्पोर्टेंट पढ़ लेना। बाकी थोड़ी नॉलेज रखना। जैसे ये है तो इनको पढ़ लेना ऐसे कि स्पेस टाइम सिमेट्री क्या होती है, प्रॉपर्टीज़ क्या है, कि थ्री डायमेंशनल है, फ्लैटनेस है, ऐसा है वैसा है, ये क्या होता है, कंजर्वेटिव नॉन कंजर्वेटिव, ऐसा छोटा सा क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। तो इतनी नॉलेज रखना, क्योंकि जितनी आप नॉलेज रखोगे, जितना आप समझ रखोगे बाकी चीज़ों की भी ना, उतना ही आपका पेपर अच्छा होगा। तो समझ गए, कंपलसरी के लिए पूरी बुक के एमसीक्यू शॉर्ट क्वेश्चन, बाकी बड़े क्वेश्चन के लिए चैप्टर्स करने हैं। ये दो का करना इम्पॉर्टेंट, इन दोनों में से जो चैप्टर करोगे कंप्लीट, और ये तीन करने हैं सेकंड थर्ड फोर्थ, क्योंकि मिक्स करके दे सकते हैं, कोई पता नहीं होता, इसीलिए सेकंड थर्ड फोर्थ करना है। फोर्थ कंप्लीट पढ़ लेना है, सेकंड थर्ड का करना चाहे इम्पॉर्टेंट ही, मतलब छः चैप्टर आपको करने करने हैं। और न्यूमेरिकल भी देखने हैं, जब आप चैप्टर पढ़ रहे हो तो जितने आपसे न्यूमेरिकल हो सकते हैं उतने कर लेने, पेपर में न्यूमेरिकल भी आते हैं, बच्चे इसी वजह से पीछे रह जाते हैं क्योंकि वो न्यूमेरिकल को स्किप करते हैं। अब पेपर में न्यूमेरिकल भी आएगा ही, लेकिन भगवान करे कि ना आए आपको न्यूमेरिकल। तो इसी के साथ इसका हो गया, ऑल द बेस्ट सभी को।